तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में MP Police Constable का प्रीवियस ईयर का पेपर देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, एक विषम ज्ञात कीजिए। विषम क्या होता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से जो तीन ऑप्शन होते हैं वो तो आपके समान हो जाते हैं, लेकिन एक जो ऑप्शन आपका बचता है वो अन्य तीनों से क्या होता है, भिन्न होता है। तो आपका पहले क्वेश्चन में विषम कौन सा होगा? देखिए, मुर्गी का जो बच्चा होता है वो चूजा होता है, गाय का होता है बछड़ा, भेड़ का मेमना, लेकिन ऊँट का गधा नहीं होता है, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, एक विषम ज्ञात कीजिए। एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं, पहले ऑप्शन को चेक करते हैं। तो 135 है, तो तीनों डिजिट उठाते हैं, एक से तीन बनाया, कितना जोड़ा, दो, तीन से पाँच बनाया, कितना जोड़ा, दो। ऑप्शन बी चेक करते हैं, पाँच सौ बानवे, तो पाँच से नौ बनाया, कितना जोड़ा, चार, और नौ से दो बनाया, कितना घटा, सात घट रहा है आपका। ऑप्शन सी चेक करते हैं, तीन से पाँच बनाया, दो जोड़ा, पाँच से सात बनाया, दो जोड़ा। ऑप्शन डी चेक करते हैं, पाँच से सात बनाया, दो जोड़ा, सात से नौ बनाया, दो जोड़ा। मतलब तीन ऑप्शन में आपके दो दो जुड़ रहे हैं, लेकिन ऑप्शन बी में आपका चार जुड़ा और सात घटा, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संख्या है, लिख लेते हैं उनतालीस, बारह, पचासी और चौंसठ। आगे कहता है कि दूसरे और आठवें अंकों का स्थान बदल दिया जाता है। दूसरे और आठवें अंकों का, तो दूसरा स्थान आपका नौ का है, आठवां कौन सा है, तीन चार पाँच छः सात आठ, तो लास्ट वाला हो जाएगा चार। इनका स्थान क्या कर दिया जाता है, बदल दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, बदल दिया जाता है। तो देखिए, चार वाला जो है वो दूसरे पे आ जाएगा और नौ वाला जो है वो लास्ट में चला जाएगा। ओके, आगे कहता है इसी प्रकार चौथे और पांचवें अंकों का स्थान बदल दिया जाता है। चौथा है दूसरा और पांचवा है आठ, तो हम लोग कर देते हैं, आठ आगे आ गया और दो पीछे चला गया। ओके, अगला कहता है पहले और छठे अंकों का स्थान बदल दिया जाए। पहला है तीसरा और छठा है पाँच, पाँच आगे आ गया और पहला वाला छठे पे चला गया तीन। और तीसरे और सातवें अंकों का स्थान बदल दिया जाता है। तीसरा है एक, सातवां है छः, तो एक इधर आ जाएगा, छः आगे आ जाएगा, बदल दिया जाता है। इस व्यवस्था के पश्चात निम्न में से कौन सा बाएं से तीसरा अंक होगा? तो बाएं से देखिए, यहाँ से चलेंगे तो बाएं से तीसरा अंक हो जाएगा छः। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, एक खास कोड भाषा में you are watching cricket का अर्थ है ये, क्रिकेट is a sport का अर्थ है ये, यू आर ए किड इसका स्कोर जो है मतलब इसका अर्थ है ये। इस कोड भाषा में किड का कोड किड के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, किया गया है, ये लिख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग सेंटेंस लिख लेते हैं। सेंटेंस है you are watching cricket. Okay, इसका मतलब क्या है, ये आप ऐसे डायरेक्ट कर सकते हैं। आपका किड का कोड पूछा जा रहा है तो किड जो है वो किसमें आ रहा है, किड आपका इसमें आ रहा है और किसी में नहीं आ रहा है। अगर हमें यू आर और ए के कोड पता चल जाए तो किड का आसानी से पता चल सकता है। देखिए यू आपका इसमें भी कॉमन है, यू आपका ऊपर भी कॉमन है, और आर भी है, आर भी है, और उनके अर्थ में देख लेते हैं क्या क्या कॉमन है। तो उनके अर्थ में आपका मिल रहा है डब्ल्यू ए मिल रहा है, डब्ल्यू ए भी मिल रहा है, डब्ल्यू ए भी मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, C R, C R. Okay, तो यू और आर के कोड क्या क्या हो सकते हैं, डब्ल्यू ए या सी आर हो सकता है, और आर का भी डब्ल्यू ए या सी आर हो सकता है। अब बचा ए का कोड। ए देखिए यहाँ पर आपका इसमें कॉमन है और ए इसमें है, और उनके अर्थ में देखिए क्या क्या कॉमन है, बाई जेड, बाई जेड। अब बचा है के आई, के आई किसका कोड हो जाएगा, किड का। तो option A is right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि टीचिंग को चीटिंग से कोडित किया जाता है तो ग्रेडियंट को कैसे कोडित किया जाएगा। चीटिंग के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T E A C H I N G. इन्हें नंबरिंग दे देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। टोटल अल्फ़ाबेट हैं आठ। इसको क्या लिखा जा रहा है, C H E A T I N G. तो सी का कोड ऊपर कितना माना है, चार। एच का कोड कितना माना है ऊपर, पाँच। ई का कोड ऊपर कितना है, दो। ए का कोड कितना है, तीन। टी का कितना है, एक। आई का कोड कितना है, छः। एन का कोड कितना है, सात। और जी का कोड कितना है, आठ। अब जो ये नंबर मिले हैं, इन्हीं नंबरों को स्थान का यूज करके हमें ग्रेडियंट के अल्फ़ाबेट सेट करने हैं। तो ग्रेडियंट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं सबसे पहले तो G R A D I E N T. Numbering कर देते हैं हम लोग, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। अब हम लोग नंबर सेट करते हैं। सबसे पहले आएगा चार का, चार को क्या माना है, डी, तो डी लिख दिया। उसके बाद आएगा पाँच का, पाँच को क्या माना है, आई, आई लिख दिया। उसके बाद दो, दो को क्या माना है, आर, आर लिख दिया। फिर है तीन, तीन को माना है ए, ए लिख दिया। फिर है एक की बारी, एक को क्या माना है, जी। फिर है छः की बारी, छः को क्या माना है, ई, ई लिख दिया। फिर है सात की बारी, सात को क्या माना है, एन, और आठ को माना है टी। अब ये जो अल्फ़ाबेट मिला यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्रों यूएन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में किसका जन्मदिन मनाया जाता है? Option B Mahatma Gandhi. विश्व में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बंगाल टाइगरों की उच्चतम संख्याओं के लिए प्रसिद्ध है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। यादव राजाओं की राजधानी थी तो ऑप्शन ए देवगिरी। नेक्स्ट है जहांगीर आर्ट गैलरी कहाँ स्थापित है? तो ऑप्शन बी मुंबई। भारत के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। पंडित जगन्नाथ निम्नलिखित शासकों में से किसके राजकवि थे? शाहजहां। राष्ट्रपति को किसके द्वारा चुना जाता है? उपयुक्त में से कोई नहीं। ओके। सिखों के दूसरे गुरु कौन थे? गुरु अंगद देव। नारा जय जवान जय किसान किसके द्वारा दिया गया था? लाल बहादुर शास्त्री। मध्य प्रदेश से अलग क्वेश्चन क्या कहता है? मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ को वर्ष में नया राज्य बनाया गया 2000। अगला सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ में प्रथम महिला क्षेत्र अधिकारी हैं तनुश्री पारीख। हनुवंतिया द्वीप बांध के जलाशय में स्थित है इंदिरा सागर बांध। बज बहादुर महल में स्थित है मांडू। भारत के राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन थे? बंकिम चंद्र चटर्जी। अमर कवि कालिदास कस्बे से संबंधित संबद्ध थे उज्जैन। अगला लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है, कैसे करेंगे? देखिए सात में चार को जोड़ा तो हमें क्या मिल गई? अगली संख्या मिल गई। फिर ग्यारह में सॉरी सात में ग्यारह को जोड़ा तो हमें अठारह मिल गया। अब क्या करते हैं, ग्यारह में अठारह को जोड़ते हैं तो हमें उनतीस मिल जाता है। अठारह में उनतीस को जोड़ा तब हमें सैंतालीस मिल जाता है। यही तरीका आगे अप्लाई करेंगे, उनतीस में सैंतालीस को जोड़ देते हैं तो जोड़ देते हैं नौ सात सोलह की छः हासिल लगा एक पाँच दो सात, तो आपका आ गया छिहत्तर। Option C is right answer. Next लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है। पाँच से ग्यारह बनाया तो आपका कितना जोड़ा? छः। ग्यारह से उन्नीस बनाया तब आपका कितना जोड़ा? आठ। और उन्नीस से उनतीस बनाया तब आपका जुड़ा दस। तो देखिए छः और आठ के बीच डिफरेंस है दो का, आठ और दस के बीच दो का, तो आगे भी दो का डिफरेंस होगा। इस दो को बारह, दस में जोड़ेंगे बारह और बारह को उनतीस में जोड़ देते हैं तो ग्यारह हासिल लगा एक चार, तो आपका आंसर आ जाएगा इकतालीस। Option B is right answer. अगला लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है। सबसे पहले पाँच से अठारह बनाते हैं, तो आपका ये कंडीशन नहीं बनती है। तो हम लोग एक संख्या को छोड़ के पाँच से दस बनाते हैं, तब आपका कितना जुड़ा? पाँच। फिर एक संख्या को छोड़ के पाँच से दस से पंद्रह बनाए तब भी आपका पाँच जुड़ा। अब जो बची हुई संख्याएं हैं अठारह से बारह बनाए तब क्या हुआ? छः घटा। नीचे देखिए पाँच पाँच जुड़ रहा है तो ऊपर क्या होगा? छः छः घटेगा। एक संख्या जोड़ के एक संख्या छोड़ के फिर छः घटा देंगे। कितने कितने में घटाएंगे? बारह में छः घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा? छः। तो option B is right answer. अगला है उस विकल्प का चयन कीजिए जो कि दिए गए कथनों निष्कर्षों के बारे में सही है। कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आगे कथन कहता है कुछ थैले बॉक्स हैं, तो थैले का कुछ हिस्सा बॉक्स में चला जाएगा। आगे कहता है सभी बक्से मेज हैं, सभी बक्से मेज हैं, या आप ऐसे कह सकते हैं जो सभी बॉक्स हैं वो क्या हो जाएंगे? मेज हो जाएंगे। आगे निष्कर्ष कहता है कुछ थैले मेज हैं, तो देखिए मेज का कुछ हिस्सा या थैले का कुछ हिस्सा मेज में जा रहा है, पहला सही। कुछ मेज बक्से हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि मेज का कुछ हिस्सा बॉक्स में जा रहा है। ओके, तो दूसरा भी सही, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। निष्कर्ष एक और दो दोनों अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सभी प्लेट सॉसर हैं, तो सारे प्लेट क्या हो जाएंगे? सासर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? सासर। और कोई सासर कप नहीं है, तो कोई भी सासर आपका कप नहीं होगा, दूर दूर तक कोई संबंध नहीं होगा। आगे कहता कोई प्लेट कप नहीं है, तो प्लेट का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है कप से, तो पहला सही। कोई कप एक प्लेट नहीं है, तो ये भी बिल्कुल सही है, कप का प्लेट से कोई भी संबंध नहीं है, तो दूसरा भी सही, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। तो इसका हो जाएगा दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, मतलब ऑप्शन सी निष्कर्ष एक और निष्कर्ष दो दोनों अनुसरण करते हैं। अगला है पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार निम्न खिलाड़ी को प्रदान किया गया था, विश्वनाथ आनंद। निम्नलिखित में से अक्षरों और संख्याओं का विषम संयोजन ज्ञात करें। तो देखिए पहला ऑप्शन बत्तीस सत्तावन बानवे, बत्तीस सत्तावन नौ सौ सत्ताईस, आगे है बत्तीस उनसठ नौ सौ सत्ताईस, ये अलग है। तीसरा देखिए बत्तीस सत्तावन नौ सौ सत्ताईस, बत्तीस सत्तावन नौ सौ सत्ताईस, तीन ऑप्शन आपके सेम मिल गए, लेकिन ऑप्शन भी आपका अलग है, तो विषम हो जाएगा, option B is right answer. अगला है एक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलाता है? ऑप्शन बी राज्यपाल। उमाकांत गुंडेचा और रमाकांत गुंडेचा मशहूर हैं ध्रुपद गायक। नीचे दी गई श्रृंखला में संख्याओं का एक क्रम उपस्थित है, गलत संयोजन बताना है। सबसे पहले देखिए चार से दस बनाते हैं, चार से दस बनाया तो आपका छः जुड़ा, दस से अट्ठाईस बनाया तब आपका अठारह जुड़ा, ये तो आपकी चीज़ मिल गई गाइस। अब आप एक चीज़ देखिएगा, छः और अठारह में बनने में क्या हुआ होगा, तीन का मल्टीप्लाई, तो आगे भी तीन का मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। तो अठारह तीन चौवन यहाँ पर आ जाएगा। इस चौवन को अट्ठाईस में जोड़ देते हैं, तो जोड़ देते हैं तो आपका कितना आ जाएगा, बारह के दो हासिल लगा एक, छः और दो सात, छः दो और आठ, आप बयासी आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर आ रहा है चौरासी। और आगे करके देख लेते हैं, फिर चौवन में तीन का मल्टीप्लाई फिर कर लेते हैं तो हमें क्या मिलता है, एक सौ बासठ। इस एक सौ बासठ को हम लोग बयासी में जोड़ते हैं तो हमें मिलता है दो सौ चौवालीस। कंडीशन सेटिस्फाइड, मतलब चौरासी की जगह पर बयासी आना चाहिए, तो गलत संयोजन हो जाएगा चौरासी। Option A is right answer. Next है, यदि एक्टेट को इससे कोडित किया जाता है तो एस को कैसे कोडित किया जाएगा। एक्टेट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। ए को क्या लिख रहे हैं, एस, सी को लिख रहे हैं टी, टी को लिख रहे हैं यू, ई को लिख रहे हैं ए, डी को लिख रहे हैं एच। तो एस का बताना कि क्या होगा। तो ए का कौन सा अल्फ़ाबेट है, एस, तो ए के नीचे एस लिख दिया। सी का कौन सा अल्फ़ाबेट है, टी, टी लिख दिया। ई का कौन सा अल्फ़ाबेट है, ए, तो ए लिख दिया। तो एस टी ए आपका आंसर हो जाएगा, तो option A is right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि सेपर को इससे कोडित किया जाता है तो एक्सरसाइज को कैसे कोडित किया जाएगा। सेपर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, S H A P E R. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एस का कोड होता है उन्नीस, एच का कोड होता है आठ, ए का कोड होता है एक, पी का कोड होता है सोलह, ई का कोड होता है पाँच, आर का कोड होता है अट्ठारह। इससे आपका क्या बनना है, T G C N H O. T का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है, बीस, जी का होता है सात, सी का कोड होता है तीन, एन का कोड होता है चौदह, एच का कोड होता है आठ और ओ का होता है पंद्रह। तो देखिए उन्नीस से बीस बना तब आपका एक घट रहा है, एक जुड़ रहा है। आठ से सात बना तब आपका एक घटा, एक से तीन बना, एक से तीन बना तब आपका दो जुड़ा, सोलह से चौदह बना दो घटा, पाँच से आठ बना तीन जोड़ा और अठारह से पंद्रह बना तीन घटा। मतलब एक सीरीज चले, पहले एक घटा फिर एक जो एक सॉरी पहले एक जोड़ा फिर एक घटा, एक की बारी होगी। अब दो को जोड़ेंगे दो को घटाएंगे, फिर तीन को जोड़ेंगे तीन को घटाएंगे, ये सीरीज चलती जा रही है। यही आज तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो हम लोग एक्सरसाइज के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। तो E X E R C I S E, E का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है एक्चुअल में? पाँच होता है। एक्स का कोड होता है चौबीस, फिर ई का होता है पाँच, आर का अल्फ़ाबेट कोड होता है अट्ठारह, सी का कोड होता है तीन, आई का कोड होता है नौ, एस का होता है उन्नीस, ई का होता है पाँच। तो वही तरीका लगाते हैं, पहले एक जोड़ेंगे, छः में एक जोड़ा, पाँच में एक जोड़ा छः, अब चौबीस में एक घटाएंगे तो आपका आ जाएगा तेईस। अब है दो की बारी, पाँच में दो जोड़ा सात, अठारह में दो घटाया तो सोलह। अब तीन में तीन जोड़ेंगे तो आपका कितना आया छः। अब नौ में तीन घटाएंगे तो आपका आ जाएगा छः। अब है चार की बारी, चार को जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा तेईस। अब चार को घटाएंगे तो आपका आ जाएगा एक। इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। छः किसका होता है आपका, तेईस होता है डब्लू का, सात होता है जी का, सोलह होता है पी का, और छः होता है एफ का, फिर छः होता है एफ का, तेईस होता है डब्लू का, ए होता, एक होता है ए का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option A. Next question कर लेते हैं। एक खास कोड कोड भाषा में पाडा लिख लेते हैं, पी ए डी ए, फिर है बाडा, डब्ल्यू ए डी ए, फिर है साडा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है गुड लुकिंग गर्ल। तो गुड लुकिंग गर्ल। अगला सेंटेंस आपका है, देख लेते हैं क्या कहता है। साज, एस ए जे, फिर है सना, फिर है साडा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब लिख लेते हैं। इसका मतलब है looking for you, looking for you. फिर तीसरा सेंटेंस है आपका डे का साज, डी ई के ए, फिर एस ए जे, फिर आर ई एन। इसका मतलब क्या है? For all students, for all students. तो हमें यू के लिए किस शब्द का इस्तेमाल हुआ ये बताना है, तो कर लेते हैं। यू देखिए आपका किस में आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। और लुकिंग फॉर का अगर कोड पता चल जाए तो हमें यू का पता चल सकता है। देखिए लुकिंग आपका इसमें आ रहा है, लुकिंग आपका ऊपर भी आ रहा है। और उनके अर्थ में देख लेते हैं क्या क्या कॉमन है। तो उनके अर्थ में है साडा, लुकिंग का कोड हो जाएगा साडा। अब है फॉर, फॉर आपका इसमें आ रहा है, फॉर आपका इसमें आ रहा है। और उनके अर्थ में क्या क्या कॉमन है, तो S A J, S A J. अब बचा है सना, सना किसका हो जाएगा, यू का कोड हो जाएगा। ओके, तो option C is right answer. Next है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले राष्ट्रपति थे, तो option B W C Banerjee. देखिए कथन निष्कर्ष का अगला क्वेश्चन है आपका, कुछ गौरैया शिशु हैं, तो गौरैया का कुछ हिस्सा आपका किस में चला जाएगा? शिशु में। आगे कोई गौरैया घर नहीं है, तो घर कोई भी गौरैया घर नहीं होगा, क्रॉस। आगे कहता है सभी घर शिशु हैं, तो घर का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं, तो पहला कट। सभी शिशु गौरैया हैं, तो ये भी गलत, तो इसका हो जाएगा ना तो ऑप्शन सी ना ही निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करते हैं। और आज का लास्ट है, सभी कलम पेंसिल हैं, सारी कलमें क्या हो जाएंगी? पेंसिल हो जाएंगी। सभी पेंसिल रबड़ हैं, सारी पेंसिल क्या हो जाएंगी? रबड़ हो जाएंगी। आगे कहता है सभी पेंसिल कलम है, देखिए सारी कलम तो पेंसिल हो सकती हैं लेकिन सारी पेंसिल कलम नहीं हो सकती, तो पहला कट। सभी कलम रबड़ हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि कलम जो है सबसे छोटा हिस्सा है और रबड़ बड़ा हिस्सा है और पूरा का पूरा कलम रबड़ में समाया हुआ, तो दूसरा सही। तो इसका हो सकता है केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, तो option A is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, thank you, धन्यवाद।